हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे vernier caliper के बारे में। ये फिगर जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये vernier caliper का है। इसे पेरी वर्नियर ने बनाया था। इस vernier caliper को पेरी वर्नियर ने 1631 में बनाया। अब इसको बनाने का रीज़न क्या था ये समझिए। जैसा कि हमने पहले के वीडियो में देखा कि जब हम एक नॉर्मल स्केल से रीडिंग लेते हैं, जैसे कि ये नॉर्मल स्केल है और इससे हम किसी लाइन की लेंथ मेज़र करना चाह रहे हैं। मान लेते हैं ये कोई रॉड है, ये जो रेड लाइन है ये कोई रॉड है जिसकी लंबाई है, मान लेते हैं हम 10.24, ये इस रॉड की लंबाई है। अब अगर हम इस स्केल से इस रॉड की लंबाई नापें तो हमें रीडिंग में या तो 10.2 मिलेगा या फिर 10.3 मिलेगा। इसके अलावा क्योंकि इस स्केल में यहाँ पे अगर आप देखें यहाँ पे तो 10.2 के बाद सीधे 10.3 आता है। इस स्केल में कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है जिससे हम नाप सकें कि 10 के बाद 10.2 के बाद 10.21, 10.22, 10.23, ऐसा कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो इस स्केल से या तो हम 10.2 मेज़र कर सकते हैं या फिर हम 10.3 मेज़र कर सकते हैं। तो पेरी वर्नियर ने vernier caliper बनाया जो कि इस स्केल से इस मामले में अलग है कि वो जो है vernier caliper डेसिमल के सेकेंड डिजिट तक एक्यूरेट डाटा दे सकता है। अब जैसे ये स्केल आपको डेसिमल के 1 डिजिट तक ही सही डाटा दे रहा है, 10.2 या 10.3। अगर इस लाइन की ऑब्जेक्ट, इस रॉड की लेंथ 10.2 होती तो ये एक्यूरेटली मेज़र कर लेता ये स्केल, या 10.3 होती तो भी एक्यूरेटली मेज़र कर लेता, लेकिन 10.24 है यानी कि सेकेंड डिजिट तक जा रहा है, डेसिमल के सेकेंड डिजिट तक जा रहा है, इसलिए ये स्केल मेज़र नहीं कर पा रहा है। तो vernier caliper ऐसा स्केल है जो कि डेसिमल के सेकेंड डिजिट तक एक्यूरेट डाटा दे पाता है।
तो इस मसले का सॉल्यूशन निकाला किसने? पेरी वर्नियर ने 1631 में vernier caliper बना करके। इसके बाद vernier caliper के बाद एक और इंस्ट्रूमेंट हम पढ़ेंगे जिसका नाम है screw gauge. Screw gauge decimal के 3 डिजिट तक एक्यूरेट डाटा दे सकता है। मान लिया कि इस लाइन की लेंथ, मान लेते हैं कि इस रॉड की लेंथ होती 2.43, 10.243, तो vernier caliper भी यहाँ पे फेल हो जाता। फिर हमें किसे लाना होता? स्क्रू गेज को। तो ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि vernier caliper up to second digit तक एक्यूरेट डाटा दे सकता है और screw gauge up to third digit तक एक्यूरेट डाटा दे सकता है। तो ये समझ गए आप। अब चलते हैं vernier caliper के construction पे। देखिए ये vernier caliper है, इसमें अगर construction की बात हम करें तो ये इसके आउटर दो जॉज हैं, ये जो आपको दिख रहा है दो आउटर जॉ हैं, और इसी के ऊपर में जो दांत की तरह दिख रहा है ये दो इनर जॉज हैं। ये vernier caliper का मेन स्केल है, ये वाला यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा का पूरा मेन स्केल है। इसको थोड़ा मैं और बड़ा कर देता हूँ। इस पे यहाँ जो ये मेन स्केल है इस पे पूरे में रीडिंग लिखी होती है 1 2 3 4 5 6 इस तरीके से। ये जो आप देख रहे हैं ये आपका वर्नियर स्केल है, ठीक है। ये जो दो जॉज हैं इसमें से ये जो है फिक्स जॉ है, ये जो ऊपर वाला है, ये इनर वाला भी फिक्स है, ये आउटर वाला भी फिक्स है। बट ये जो जॉ है आउटर और इनर का, ये मूवेबल होता है। ये वर्नियर स्केल पूरे के पूरे मेन स्केल पे स्लाइड करता है, आगे पीछे, आगे भी और पीछे भी, ठीक है। अब ये जो आप देख रहे हो इसको बोलते हैं स्टेम। ये स्टेम किसी भी ऑब्जेक्ट का डेप्थ मेज़र करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ही हम इसको पीछे की तरफ मूव करते हैं, इस वर्नियर स्केल को पीछे की तरफ मूव करेंगे तो ये जो स्टेम है ये बाहर की तरफ निकलेगा और फिर हम मेज़र कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का डेप्थ। तो चलिए देखते हैं, ये construction हो गया वर्नियर स्केल का। ये देखिए ये फिगर है, इसमें ये आउटर जॉ की मदद से ये आउटर जॉ की मदद से देखिए हम किसी सर्कुलर सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर का हम आउटर डायमीटर निकाल रहे हैं। सिमिलरली हमने क्या किया है, यहाँ पे ये इनर जॉज की मदद से यहाँ पे इस vernier caliper को उल्टा कर दिया गया है और इनर जॉज की मदद से किसी भी सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर का इनर डायमीटर हम निकाल रहे हैं। जबकि तीसरे फिगर में आप देखेंगे तो इसमें इस सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर का डेप्थ मेज़र किया जा रहा है स्टीम की मदद से, है ना। ये सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है और इसका डेप्थ मेज़र कर रहा है ये स्टीम। क्लियर है? तो इस तरीके से हम डिफरेंट रीडिंग लेते हैं। अगर हमको किसी ऑब्जेक्ट का लेंथ मेज़र करना होगा तो लेंथ मेज़र करने के लिए भी हम आउटर जॉ का ही इस्तेमाल करेंगे। ये आउटर जॉ, अगर हमको मान लिया कि इस रॉड का लेंथ मेज़र करना है, ये रॉड कितना लंबा है, तो इस रॉड को हम इस vernier caliper के अंदर ले जाएंगे यहाँ पे, और फिर जितना ये मूव करेगा उस हिसाब से हम मेज़र करेंगे। मेज़रमेंट लेने का प्रोसेस हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो इस तरीके से एक बेसिक आइडिया मिल गया हमको कि construction के हिसाब से हम कैसे मेज़र करते हैं। अब हम बात करेंगे least count के बारे में कि vernier caliper का least count कितना होगा, कम से कम वो कितना मेज़र कर सकता है। तो least count के लिए हमने पहले जो सिंपल स्केल देखा था, ये सिंपल स्केल, इसमें हमने देखा था कि least count हम कैसे निकालते हैं। least count का मतलब कि कम से कम कितना मेज़र कर सके। हर कोई जानता है ये बात कि कम से कम कोई स्केल कितना मेज़र कर सके वो उसका least count कहलाता है। अब इस स्केल में हमने देखा था कि मैक्सिमम वैल्यू स्केल पे कितना है divided by total number of division scale पे कितने हैं, है ना। तो हमने यहाँ पे निकाला था 15 divided by 150 is equal to 0.1 centimetre. और ये आप यहाँ पे स्केल पे देख के भी बता सकते हो कि ये यहाँ तक 1 सेंटीमीटर है और ये 10 डिवीज़न है, इसका मतलब कि ये 0.1 सेंटीमीटर मेज़र कर सकता है। अब हम बात करते हैं vernier caliper की। तो vernier caliper का least count के लिए जैसे हम स्केल में जानते हैं कि नॉर्मली जो आप स्केल स्टेशनरी में इस्तेमाल करते हैं वो ऐसा ही होता है, है ना। मैक्सिमम डिजिट उस पर 15 होते हैं और नंबर ऑफ डिवीज़न सब में 10 होते हैं। जो आप स्केल इस्तेमाल करते हो, अपना स्केल उठा के देखोगे तो ऐसा ही दिखेगा, वो एक तरफ सेंटीमीटर होगा, एक तरफ इंच होगा।
तो ये डिफ़ॉल्ट कंडीशन है। पर ऐसा तो नहीं है कि दूसरा स्केल हम नहीं बना सकते हैं जिस पे कि मैक्सिमम वैल्यू जो है वो 15 के बजाय 17 हो, 20 हो, 25 हो, बनता है, ऐसा भी स्केल बनता है, है ना। तो ये एक जनरल कंडीशन है। तो सिमिलरली उसी तरीके से vernier caliper के केस में भी, vernier caliper के केस में अगर हम बात करें, उसका एक डिवीज़न बराबर होता है 1 mm के vernier caliper का। देखिए यहाँ पे दिखाया भी गया है कि जनरली जो भी हम vernier caliper बनाते हैं उसका 1 डिवीज़न बराबर होता है 1 mm के। यहाँ पे लिखा है 1 मेन स्केल डिवीज़न बराबर होता है 0.1 सेंटीमीटर या फिर 1 mm। ठीक है, ये जनरल कंडीशन है। जैसे आपका स्केल जनरली 15 सेंटीमीटर का होता है, उसी तरीके से जनरली जो हम vernier caliper देखते हैं आसपास में, उसमें एक डिवीज़न जो होता है, ये एक डिवीज़न ये बराबर होता है 1 सेंटीमीटर, 0.1 सेंटीमीटर के। उसके बाद जो मेन स्केल होते हैं, ये देखो यहाँ पे जो इस फिगर में ये था आपका मेन स्केल और ये था आपका वर्नियर स्केल। तो जब हम दोनों इस जॉ और इस जॉ को दोनों को पास में ले आते हैं, दोनों को आपस में सटा देते हैं, तब का ये फिगर बनाया गया है। देखिए यहाँ ये फिगर, अब इस फिगर में समझिए, देखिए ये मेन स्केल है और ये वाला आपका वर्नियर स्केल है। तो मेन स्केल में, मेन स्केल का जो डिवीज़न होता है वो थोड़ा बड़ा बड़ा होता है in comparison with vernier scale. देख रहे हैं ना आप, मेन स्केल में 9 mm है, 9 डिवीज़न हुआ है, जबकि वर्नियर स्केल का 10 डिवीज़न के बराबर हो जा रहा है, है ना। यहाँ पे देखिए ये 9 डिवीज़न यहाँ पे आया, जबकि वर्नियर स्केल का 10 डिवीज़न यहाँ पे चला आया। इसका मतलब कि वर्नियर स्केल का जो मेन स्केल का जो डिवीज़न है वो थोड़ा बड़ा बड़ा होता है और वर्नियर स्केल का डिवीज़न जो है वो थोड़ा छोटा छोटा होता है। ये जनरल कंडीशन है, 95% केसेस में ऐसा होता है। जो आपको दिखेगा 95% का, 95% vernier caliper जो आपको दिखेगा वो ऐसा ही दिखेगा। लेकिन कुछ कंडीशंस में ये चेंज भी होते हैं। जब आप साइट पे वर्क करेंगे तो हो सकता है आपको दूसरा भी vernier caliper कुछ मिल जाए। तो सबका लीस्ट काउंट आपको पहले निकालना होगा, है ना। तो लीस्ट काउंट का formula हम समझेंगे कि कैसे हम निकालते हैं। तो अंडर 95% केसेस जो vernier caliper का लीस्ट काउंट होता है वो होता है 0.1 0.1 mm, या इसी को हम लिखते हैं 0.01 सेंटीमीटर, ठीक है। और है ना, या तो 0.1 बोलिए या फिर 0.01 सेंटीमीटर बोलिए, तो एक ही बात है। तो लीस्ट काउंट इतना होता है। अब लीस्ट काउंट के लिए एक नॉर्मल फार्मूला, क्योंकि 95% केसेस में ऐसा होता है, 95% केसेस में ऐसा ही vernier caliper पाया जाता है जिसके के 9 डिवीज़न 10 डिवीज़न के बराबर होते हैं, और जो मेन स्केल का एक डिवीज़न जो होता है वो 1 mm के बराबर होता है। तो अंडर 95% केसेस आपको लीस्ट काउंट 0.01 सेंटीमीटर ही मिलेगा या 0.1 mm मिलेगा। बट कुछ केसेस में अलग भी होता है। तो इसके लिए एक जनरल फार्मूला होता है जिसको बहुत सारे बुक में लिखा होता है, आपके भी बुक में लिखा हुआ होगा। इसमें smallest division on main scale formula इस तरीके से है, least count is equal to smallest division on main scale. तो स्मॉलेस्ट डिवीज़न कितना है मेन स्केल का, 1 mm, या कह लें 0.1 centimetre, 0.1 centimetre divided by total number of division on vernier scale. तो टोटल नंबर ऑफ डिवीज़न कितने हैं, 10, तो ये हो गए 10। तो अब कितना आ जाएगा, 10 को 0.1 से डिवाइड करें, 0.1 को 10 से डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 0.01 सेंटीमीटर, है ना, यही मिलेगा। तो ये एक जनरल फार्मूला है जो कि हर 95% केसेस में तो वर्क करता है, बट 5% केसेस में नहीं वर्क करेगा। जब आपको इस तरीके का डिफ़ॉल्ट vernier caliper अगर ना मिले, यानी कि चेंज हो जाए vernier caliper जो 95% केसेस में नहीं होता है, अगर चेंज हो जाए तो फिर आपको ये फार्मूला वर्क नहीं करेगा। तो हम ऐसा फार्मूला पढ़ेंगे जो कि सारे vernier caliper पे वर्क करे, आपको कोई भी vernier caliper मिल जाए आप उसका लीस्ट काउंट आसानी से निकाल सकें। तो लीस्ट काउंट का जो फार्मूला होता है वो ये होता है कि least count is equal to 1 MSD minus 1 VSD। यहाँ पे MSD क्या है, मेन स्केल डिवीज़न, और VSD क्या है, vernier स्केल डिवीज़न। तो अगर 1 MSD में से 1 VSD को हम माइनस कर दें तो हमें लीस्ट काउंट पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आप अगर देखें मेन स्केल पे तो 1 MSD कितना है, 1 मेन स्केल डिवीज़न कितना है आपको दिख रहा है 1 mm, या फिर इसको हम कहते हैं 1 mm को हम क्या कह सकते हैं, 0.1 सेंटीमीटर, है ना। यहाँ पे देखिए, तो 1 MSD 1 main scale division कितना है आप किसी भी vernier caliper पे के मेन स्केल पे देख करके आसानी से पता लगा सकते हैं, है ना। अब 1 VSD कितना होगा, यहाँ पे देखिए 1 मेन स्केल डिवीज़न का वैल्यू क्या होगा ये आपको नहीं पता चलेगा, क्योंकि ये सिर्फ डिवीज़न में बांटा हुआ है, इसका कोई यूनिट नहीं है कि ये सेंटीमीटर में है या मीटर में है या मिलीमीटर में है, इसका कोई यूनिट नहीं है। तो 1 VSD का आपको वैल्यू नहीं पता चलेगा। तो अब हम कैसे पता करेंगे, हमको तो चाहिए 1 VSD, तभी तो हमें लीस्ट काउंट पता चलेगा, है ना। तो हम 1 VSD निकालने के लिए मेन स्केल डिवीज़न का सहारा लेते हैं। मेन स्केल डिवीज़न के रिस्पेक्ट में हम 1 VSD निकालने की कोशिश करते हैं। तो हमने यहाँ पे देखा इस मेन स्केल और वर्नियर स्केल में कि मेन स्केल का 9 डिवीज़न जो है वो 10 डिवीज़न के बराबर है वर्नियर स्केल के, है ना। हमने ये देखा अभी यहाँ पे दिख भी रहा है आपको फिगर में कि 9 मेन स्केल बराबर है 10 vernier स्केल के डिवीज़न के। तो इसको हम मैथमेटिकली निकाल सकते हैं ना यूनिटरी मेथड से। देखिए यहाँ पे लिख लिया हमने जनरल कंडीशन के लिए कि NVSD जो है, यानी कि n number of division on main vernier scale is equal to m number of division of main scale, है ना। तो 1 VSD कितना हो जाएगा, m by n। अब इसमें देखिए 1 VSD का वैल्यू हम ऊपर के फार्मूला में, जो कि आपका फार्मूला था यहाँ, इसमें इस फार्मूला में पुट कर देंगे जो हमें निकल के आया है 1 VSD की वैल्यू। तो 1 VSD m by n आया है आपका। तो यहाँ पे लीस्ट काउंट के उस फार्मूला में हमने 1 VSD का वैल्यू पुट कर दिया। तो अब जो फार्मूला बन गया वो least count is equal to 1 MSD minus m by n MSD। अब यहाँ पे MSD common है तो MSD को कॉमन निकाल लीजिए, तो क्या बचेगा 1 माइनस m by n। अब अंडर 95% केसेस जो m का वैल्यू होता है, m यानी मेन स्केल का डिवीज़न जो होता है वो 9 होता है, और n जो है, n का वैल्यू यानी कि number of main vernier scale division वो कितना होता है, 10 होता है। अभी 95% केसेस में मैंने बताया ऊपर।
तो यहाँ पे मैंने वैल्यू पुट कर दिया m का भी और n का भी। तो यहाँ से आपको कैलकुलेशन करेंगे, मेन स्केल डिवीज़न का वैल्यू रख दिया आपने 0.1 सेंटीमीटर, जो कि अंडर 95% केसेस होता है। अगर 5% केसेस में अगर कुछ और होता है 0.2 सेंटीमीटर, वो आप vernier caliper पे मेन स्केल पे देख करके आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे वैल्यू पुट किया हमने और हमें लीस्ट काउंट कितना पता चल गया, 0.101 सेंटीमीटर या 0.1 mm। तो ये लीस्ट काउंट होता है 95% केसेस में vernier caliper का। पर 5% केसेस में आपका अलग भी हो सकता है, कुछ अलग तरीके का डिज़ाइन भी किया जा सकता है vernier caliper को। अगर अलग तरीके का है तो आप उसमें मेन स्केल डिवीज़न में सबसे स्मॉल डिवीज़न कितना है वो आप देख लेंगे, उसकी वैल्यू यहाँ रख देंगे। उसके बाद आपको देखना होगा कि मेन स्केल का डिवीज़न और वर्नियर स्केल का डिवीज़न से कितने से मैच कर रहा है, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा कि मेन स्केल का डिवीज़न वर्नियर स्केल के डिवीज़न से कितने से मैच कर रहा है, ये आपने देखा। आपको अपने स्केल में देखना होगा जहाँ पे आप देख रहे हो। उसके बाद यहाँ पे वैल्यू पुट कर देना है आपको m और n का, तो आपको लीस्ट काउंट पता चल जाएगा। तो इस तरीके से हम किसी भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट निकाल सकते हैं vernier caliper का, कोई भी vernier caliper आपको मिल जाए। अगले वीडियो में हम एरर के बारे में बात करेंगे।